सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक अनदर टेक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, और मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अतुल कुमार और आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो के थंबनेल पे आप लोगों को बताया है कि आज का वीडियो जो है bsnl से जुड़ा हुआ है, और एक वीडियो मैं ऑलरेडी दोस्तों पहले बना चुका हूं bsnl से नेटवर्क का एक्सपीरियंस, जहां जहां मैं कुछ जगह पे गया था, जैसे कि गुड़गांव का कुछ एरिया था, एक आधा मानेसर, और दिल्ली का दोस्तों एरिया था जैसे न्यू दिल्ली के आसपास कमला मार्केट वगैरह का मैंने बताया था, और नोएडा का कुछ एरिया बताया था। तो आज मैं दिल्ली के दोस्तों West Delhi की बात करूंगा मैं, और जैसे कि नॉर्थ वेस्ट में मैं खुद रहता हूं, लेकिन आज मैं वेस्ट की बात करूंगा। तो वेस्ट में कई सारे एरिया आ जाते हैं, जैसे कि मैं बताता हूं आपको कुछ, जैसे पंजाबी बाग आ गया आपका, ये जनकपुरी, रजौरी गार्डन, आपका मायापुरी, आपका ये तिलक नगर वगैरह, ये सारे एरिया जो है दोस्तों West Delhi में आते हैं। मोती नगर, ये सारे जो हैं इंदरलोक वगैरह, तो ये आपका वेस्ट में आ जाता है। तो मैं ये सारे एरिया आज की वीडियो में जो है कवर करने वाला हूँ और यहाँ का नेटवर्क एक्सपीरियंस आपको बताऊँगा, क्योंकि अभी मैं कुछ आ, कल परसों मैं वहाँ पे विज़िट किया, मैंने उस एरिया में मैं गया हुआ था, अपने ऑफिस के ही काम से गया हुआ था, तो सोचा कि मैं अपना यहाँ पर जो है एक्सपीरियंस भी आ, अपने व्यूअर्स के साथ, सब्सक्राइबर्स के साथ शेयर करूँ। क्योंकि दोस्तों मैं bsnl यूज़ कर रहा हूँ पिछले अब एक महीने से ऊपर हो गया। मेरे पर्सनल सिम को भी मैंने बताया था कि मैंने फैमिली को दिलवाया था, उसके बाद मैंने अपना लिया था। तो जुलाई के लगभग जुलाई का आधा बीत चुका था तब लिया था, तो अब मान लो अगस्त ख़त्म ही हो गया, तो एक महीने से ऊपर हो चुका है। तो अब मैं एक्सपीरियंस आपको शेयर करने वाला हूँ हर तरह की कॉलिंग का, इंटरनेट का, और जो भी ब्राउजिंग वगैरह है उसके बारे में मैं आपको एक्सपीरियंस अपना शेयर करूँगा। ये दोस्तों जेन्युइन होगा, ऐसा नहीं फेक मैं बना रहा हूँ, आपको जेन्युइन बताऊंगा और जो भी चीज़ होंगी मैं प्रॉपर आपके साथ शेयर करूँगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए बटन को दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए। अब पता नहीं आपके फ़ोन में काला शो करता है, लाल शो करता है, तो सब्सक्राइब बटन को दबाइए और सब्सक्राइब कर लें। साथ में घंटी आ जाएगा, उसको दबा करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक करिएगा, ताकि मेरे जो चैनल पर जो भी नए नए वीडियोस अपलोड होंगे इन फ्यूचर में तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। तो मैं बताता हूँ, सबसे पहले दोस्तों मैं पंजाबी बाग से जो है स्टार्ट करता हूँ। पंजाबी बाग में दोस्तों bsnl का एक नेटवर्क भी है, टावर भी है, अच्छे टावर आते हैं। और कई भाई के मेरे पास कमेंट्स भी आए थे कि सर पंजाबी बाग में अच्छा चल रहा है, थ्री जी ही है लेकिन फुल नेटवर्क आते हैं और फोर जी चलता है। क्योंकि अभी दोस्तों इंस्टॉल किया जा रहा है तो एक आधा जो है ऑलरेडी bsnl के तो टावर पहले से हैं, क्योंकि bsnl का ऑफिस हेड ऑफिस है तो टावर तो होंगे, एक आधा इक्का दुक्का थे तो वो जो है, और बाकी जो है पूरे ऑल ओवर Delhi एनसीआर में जो काम करता है वो करता है एमटीएनएल का नेटवर्क।
तो bsnl के कुछ नेटवर्क जहाँ पर bsnl का अपना टावर है वहाँ तो प्रॉपर मिल रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि bsnl जनपथ रोड में एक भाई का मेरे पास कमेंट पीछे भी आया था अभी कि भाई मैं ये वीडियो जनपथ रोड से देख रहा हूँ और प्रॉपर एकदम कमेंट किया था उसने, बढ़िया चल रहा था वहाँ पर। तो अगर दोस्तों चलता है तो बहुत बढ़िया चलता है थ्री जी। जब थ्री जी आया था तो वो भी फास्ट होता था, अब फोर जी आया तो लोगों को फोर जी की आदत लग गई थी, थ्री जी स्लो लगने लगता है ऑटोमेटिक। दोस्तों आ, जो ह्यूमन साइकोलॉजी, हमारा जो ह्यूमन माइंड होता है ना, उस तरह से हमें जिस चीज़ की आदत लग जाती है, जैसे कि जियो लॉन्च हुआ था, जियो की आदत लग गई, उसके बाद बाकी सब बेकार लगने लगे। तो इसी तरह से अब फोर जी की हमें आदत लग गई कि भैया वीडियो कॉल है, स्मूथ चल रहा है, बिना रुके बिना बफरिंग हुए हमारे वीडियो देख रहे हैं, तो थ्री जी हमें स्लो लगता था। लेकिन जब थ्री जी आया था तो थ्री जी भी हमें बहुत बढ़िया लगता था, थ्री जी पे भी सारी चीज़ें होती थी, नेट सफरिंग वगैरह सब कुछ हम किया करते थे। तो आइए वापस आते हैं टॉपिक पर। West Delhi में कई एरिया मैंने बताया, जैसे कि आपको पंजाबी बाग, राजौरी गार्डन, तिलक नगर, मोती नगर, इंदरलोक हो गया, आपका जनकपुरी हो गया, मायापुरी हो गया। तो ये सारे जो एरिया आते हैं दोस्तों, ये West Delhi के अंदर जो है आते हैं। तो मैंने बताया कि दोस्तों मैं इन सब जगह पे विज़िट किया था, तो मैं सबसे बताता हूँ कि पंजाबी बाग एक, मोती नगर और आपका राजौरी गार्डन, इधर आसपास थोड़ा जो है नॉर्मल नेटवर्क है, ठीक ठाक है, मतलब इसको हम घटिया नहीं कह सकते, ठीक ठाक नेटवर्क आते हैं। आपका मौसम ख़राब ना हो प्रॉपर, अगर मौसम नॉर्मल है तो आपका प्रॉपर अच्छा नेटवर्क आएगा और नेट भी चलेगा और कॉलिंग वगैरह में तो इशू आएगी नहीं। हाँ, एक इशू आ रही है दोस्तों कॉलिंग में, ये इशू आ रही है कि जितने भी हम डायल करते हैं अपने से, हम यहाँ से खुद डायल करेंगे किसी को नंबर, तब तो प्रॉपर कॉल हो रही है, लेकिन अदर ऑपरेटर से कोई हम पे कॉल कर रहा है, इनकमिंग आ रही है, हम आउटगोइंग कर रहे हैं तो बढ़िया जा रहा है, लेकिन इनकमिंग कॉल आ रही है किसी भी ऑपरेटर का होगा, हो सकता है वो जियो यूज़र हो, वोडाफोन यूज़र हो, एयरटेल यूज़र हो। तो जब हमारे पास इनकमिंग कॉल आती है तो दोस्तों जब हम रिसीव करते हैं तो आवाज़ ब्रेक होती है कई बार। याद होगा आप लोगों को जब जियो लॉन्च हुआ था, जियो मार्केट में आया था, तो जियो के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। जब जियो अनदर ऑपरेटर को हम कॉल करते थे या रिसीव करते थे तो बात करते करते कट जाना, ये आपने एक्सपीरियंस किया होगा। ये दोस्तों आप सच बताना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये एक्सपीरियंस आपने किया था कि नहीं जब जियो आया था नया नया। ये नहीं कि आते ही उसने धुआंधार एकदम बढ़िया कर दिया था, ऐसा कुछ नहीं है। वो भी धीरे धीरे जो है ट्रैक पे आया था, रास्ते पर आया था। प्रॉपर सर्विसेज देना कुछ टाइम बाद ही शुरू हुआ था। शुरू के दो चार साल तो ऐसे ही निकल गए थे, सिम बांटने में फ्री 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 इसमें ही निकल गए थे। तो मैं बात कर रहा हूँ, मैंने बताया आपको पंजाबी बाग, मोती नगर, इंदरलोक और रजौरी गार्डन, और ये सारा एरिया जो है यहाँ पर नेटवर्क अच्छे हैं, मतलब अच्छा है, गुड कह सकते हैं, बहुत बढ़िया नहीं कह सकते। फिर वहीं जनकपुरी वगैरह का एरिया हो गया, उत्तम नगर का एरिया हो गया, ये सारे ये सब वेस्ट में ही आते हैं दोस्तों, मैं बता रहे हो वेस्ट की ही बात कर रहा हूँ मैं। ये आपका द्वारका वगैरह का हो गया, तो यहाँ पर थोड़ा जो है ना ये प्रॉपर नेटवर्क नहीं है इसके, एम टी एन एल ना प्रॉपर इसका कवरेज नहीं है, क्योंकि ये द्वारका वगैरह का जो एरिया है ना दोस्तों, ये पॉश इलाके हैं, थोड़ा फ्लैट्स वगैरह वहाँ पर अच्छे हैं, तो यहाँ पर जो है बाद में ये डेवलप हुए हैं। पहले ये खुला ग्राउंड हुआ करता था, पहले खुला एरिया था, तो वहाँ पर उस समय जब जहाँ पर रश होता है, भीड़ भाड़ मार्केट है, पब्लिक है, वहीं पर तो अपनी टेलीकॉम कंपनियाँ अपना टावर लगाती हैं, नहीं तो खुले एरिया में कौन लगाता है जा कर के। अब जहाँ पर लोग रहेंगे, जहाँ पर लोगों को सर्विसेज देनी है, वहीं पे अब मान लीजिए आपको कुछ सामान बेचना है, आप कपड़े की दुकान खोलना चाहते हो, तो यार आप जंगल में जाके थोड़ी खोलोगे, आप मार्केट में ही खोलोगे ना, जहाँ पर लोग रहते हैं, या मार्केट में खोलो या अपने रेजिडेंशियल एरिया में खोलोगे कि भैया जहाँ पर कम से कम एटलीस्ट कुछ कस्टमर तो आएंगे। तो इसी तरह से जहाँ पर ये पहले खुले एरिया थे, ये आपका ये डिस्ट्रिक्ट सेंटर से आगे बढ़ते हैं तो दादरी वगैरह का एरिया आता है, दादरी सॉरी कह रहा हूँ, डाबरी, दादरी तो दोस्तों यहाँ पर जाता है उत्तर प्रदेश में, तो यहाँ डाबरी एक है, जनकपुरी डाबरी हो गया, इधर से द्वारका, उसको पार करके द्वारका आ जाता है। इससे पहले खुला एरिया था, वहाँ पे आगे जा करके तो ग्राउंड थे, तो वहाँ पर नेटवर्क नहीं थे, तो इसीलिए अभी नेटवर्क की वहाँ दिक्कत है। वहाँ पर नेटवर्क एम टी एन एल का भी नहीं आएगा प्रॉपर आपको। और ये जो कुछ एरिया बताए थे मैंने वहाँ तो अच्छे हैं, लेकिन ये कुछ एरिया बताए मैंने आपको यहाँ पर नेटवर्क ठीक ठाक नहीं है। जो अच्छे बताए वहाँ पर दोस्तों कॉल तो बराबर होती है, लेकिन इंटरनेट में कभी कभार रुकावट आ सकती है। मैंने बताया मौसम ख़राब होगा तो रुकावट ज़रूर आएगा, फिर वो आपको देखना पड़ेगा, मैनेज करना पड़ेगा। अक्टूबर तक तो, तो भाइयों रुकना ही पड़ेगा, क्योंकि मैंने एक वीडियो अभी डाली है तीस अगस्त को मेरी एक वीडियो पोस्ट हो गई, जिसमें मैंने बताया था कि bsnl का जो है मास्टर प्लान क्या है, कि उसमें कितने टावर्स उसके लगने हैं। तो मैंने बताया था कि अस्सी हज़ार टावर्स जो है अक्टूबर के लास्ट 2024, अक्टूबर 2024 के एंड तक उसको अस्सी हज़ार टावर इंस्टॉल कर देने हैं ऑल ओवर इंडिया। उसके बाद बा, बाकी बच जाएंगे बीस पच्चीस हज़ार टावर और लगेंगे, तो वो लगने में दोस्तों ये 2024 का पूरा साल लग जाएगा, लास्ट तक ये जो है ये प्रॉपर इंस्टॉलेशन होगी। तो अगर आप थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे, सब्र रखेंगे, तो दोस्तों आपको अच्छी सर्विस bsnl प्रोवाइड करवा सकता है, क्योंकि टाटा टीसीएस और तेजस वगैरह मिल करके जो है bsnl को अच्छी नेटवर्क जो है अपग्रेड इनके जो है कर रहे हैं ये लोग, ताकि ये अच्छी सर्विसेज अपने कस्टमर तक पहुंचा सके bsnl. क्योंकि bsnl के हेड जो होते हैं, bsnl के जो टेलीकॉम के हेड हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, उनके बीच बीच में अनाउंसमेंट, बीच बीच में जो है प्रेस रिलीज़ वगैरह आते रहते हैं कि क्या क्या वो अपने इस चीज़ को लेकर के कर रहे हैं। पीछे आया ही था, आपने देखा था कि टाटा का bsnl यानी कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट दिया था टीसीएस को पंद्रह हज़ार करोड़ का, बाकी तेजस को कुछ मिला, कुछ उनको, तो ये सारे मिल के जो है bsnl को अच्छे लेवल तक ले जाएंगे और नेटवर्क इनकी क्वालिटी जो है बहुत हद तक अच्छी हो जाएगी। और जैसे ही फोर जी सारी कनेक्टिविटी आने लगेगी bsnl की, तो देख लेना दोस्तों इसका मार्केट कैप्चर जो है काफ़ी बढ़ जाएगा। बहुत सारे प्राइवेट ऑपरेटर जो यूज़ कर रहे हैं प्राइवेट कंपनियों को, जियो, एयरटेल, वोडाफोन, तो सारे लोग इसकी तरफ स्विच ज़रूर करेंगे, ये मैं आशा करता हूँ। बाकी क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मैं तो भैया नॉर्थ वेस्ट मेरे एरिया में तो नेटवर्क रहता है, मैं खुद अपने यार मैं अपने मैं फैमिली वाला बंदा हूँ, अपने घर पे बात करता हूँ तो प्रॉपर होता है। मैं करता हूँ, उसका bsnl है, मेरा bsnl है, मैंने करवा लिया था।
तो कोई इशू नहीं है। हाँ, नेट में इशू आता है कभी कभार, कभी नहीं चलता है। अब अभी Delhi में दोस्तों बरसात के मौसम में मौसम ख़राब हो जाते हैं। अब इसी तरह से ठंडियों में कुहासे लगेंगे, जब कोहरा घेर लिया जाएगा तो नेटवर्क थोड़ा उसमें उसमें भी दिक्कत करेगा। लेकिन तब तक तो अक्टूबर में फोर जी वगैरह आ चुका होगा, तब तक उसका नेटवर्क का जो है जो सॉफ्टवेयर हो सकता है या जो उनकी टेक्नोलॉजी जो उसमें यूज़ की जाएगी वो अपडेट कर दी जाएगी। तब तक तो फिर ये मौसम डिपेंड नहीं करेगा, जैसे प्राइवेट कंपनियों का है डिपेंड नहीं करता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा जो एरिया मैंने बताए, जो मैंने वेस्ट का आज कुछ कवर किए थे एरिया, तो I hope आपको समझ में आ गया कि कहाँ पर नेटवर्क है, कहाँ पर नहीं है, किस तरह का है। मैंने आपको सारी चीज़ें क्लियर करी है। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है, नॉलेजेबल लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं इन फ्यूचर और बनाता रहूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि आपके सब्सक्राइब, लाइक्स, कमेंट से दोस्तों इंस्पिरेशन मिलती है, तभी और हम बनाने को जो है उत्साहित हो जाते हैं, एक्साइटेड होते हैं कि मैं और बनाऊँ दोस्तों। क्योंकि व्यूज़, लाइक, सब्सक्राइब जब बढ़ते हैं ऑटोमेटिक जब लगता है कि रिजल्ट मिल रहा है अच्छा, तभी दोस्तों हमें भी मन करता है कि नहीं और बनाना चाहिए। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं दोस्तों फिर इसी तरह के एक इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।